दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2022 के लिए महत्वपूर्ण प्रश्नों के प्रैक्टिस सेट में प्रस्तुत है सामान्य अध्ययन यानी GS के अति संभावित और महत्वपूर्ण प्रश्नों का अभ्यास सेट। इस प्रैक्टिस सेट में यूपीपीसीएस परीक्षा की दृष्टि से स्तरीय प्रश्नों को शामिल किया गया है, जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। दोस्तों प्रश्नों को सॉल्व करते समय हम इसकी व्याख्या भी करते चलेंगे ताकि आप आसानी से इसे समझ सकें और तैयार कर सकें। ये प्रश्न यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा के साथ साथ अन्य परीक्षाओं जैसे आर ओ ए आर ओ यानी समीक्षाधिकारी, सहायक समीक्षाधिकारी, लोअर पीसीएस, अन्य राज्यों जैसे बिहार, राजस्थान, उत्तराखंड और मध्य प्रदेश पीसीएस आदि के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। तो आइए शुरू करते हैं यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2022 के लिए सामान्य अध्ययन के महत्वपूर्ण प्रश्नों का टेस्ट संख्या 25। दोस्तों आज की वीडियो का जो पहला प्रश्न है देखिए अर्थव्यवस्था से संबंधित है। किसी अर्थव्यवस्था में बेरोजगारी के स्तर तथा रोजगार उपलब्धता के स्तर के बीच आरेखणीय संबंध को कौन सा वक्र दर्शाता है? ऑप्शंस हैं आपके वेबरीज वक्र, लारेंज वक्र, गिनी गुणांक या लाफर वक्र। तो देखिए प्रश्न देखिएगा दोस्तों, किसी अर्थव्यवस्था में बेरोजगारी का स्तर और रोजगार उपलब्धता को दर्शाने वाला वक्र वेबरीज वक्र है। देखिए दोस्तों ये जो आरेखीय संबंध है अर्थव्यवस्था में बेरोजगारी का स्तर और रोजगार उपलब्धता के बीच, ये वक्र वेबरीज वक्र कहलाता है, जबकि लारेंज वक्र आय के वितरण में असमानता को दर्शाता है। गिनी गुणांक आय के वितरण में व्याप्त असमानता का सांख्यिकी माप करता है और लॉफर वक्र ये करारोपण से संबंधित है। तो याद रखिएगा दोस्तों, किसी अर्थव्यवस्था में बेरोजगारी के स्तर और रोजगार उपलब्धता के स्तर के बीच जो आरेखीय संबंध है उसे बेबरीज वक्र कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि विकास के विभिन्न सिद्धांतों की सूची एक तथा सूची दो द्वारा सुमेलन करिए और दिए गए कोड की सहायता से सही उत्तर का चयन करिए। देखिए असंतुलित विकास का सिद्धांत, इसका प्रतिपादन हर्शमैन ने किया है, ए का दूसरा हो जाएगा। संतुलित विकास का सिद्धांत रेगनर नर्क्स के द्वारा प्रस्तुत किया गया। विकास का सिद्धांत दादा भाई नौरोजी द्वारा और आवश्यक न्यूनतम सिद्धांत, ये दोस्तों आवश्यक न्यूनतम प्रयास का सिद्धांत ये लेवेंस्टीन द्वारा प्रतिपादित किया गया है। तो सही ऑप्शंस आपका हो जाएगा दो, एक, तीन और चार। ऑप्शन देख लेते हैं दोस्तों, दो, एक, तीन और चार, ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। तो याद रखिएगा दोस्तों, असंतुलित विकास का सिद्धांत हर्शमैन द्वारा प्रतिपादित किया गया है।
दोस्तों, संतुलित विकास के सिद्धांत का प्रतिपादन रेगनर नर्क्स के द्वारा किया गया है, याद रखिएगा। असंतुलित विकास सिद्धांत हर्समैन और संतुलित विकास सिद्धांत रेगनर नर्क्स द्वारा, विकास सिद्धांत दादा भाई नौरोजी और आवश्यक न्यूनतम प्रयास सिद्धांत लेविंस्टीन द्वारा प्रतिपादित किया गया है। इसके अलावा एक तथ्य आपको बता दें, गरीबी के दुष्चक्र की अवधारणा और प्रच्छन्न बेरोजगारी का सिद्धांत भी रेगनर नर्क्स के द्वारा दिया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, वह न्यूनतम मूल्य जिस पर कृषि उत्पादों का आयात किया जाता है उसे क्या कहा जाता है? ऑप्शन है न्यूनतम समर्थन मूल्य, वसूली खरीद मूल्य, निगमन आवंटन मूल्य या फिर संदर्भ मूल्य। तो सही उत्तर है संदर्भ मूल्य। दोस्तों, संदर्भ मूल्य या रेफरेंस प्राइस वह न्यूनतम मूल्य है जिस पर कृषि उत्पादों का आयात यानी इंपोर्ट किया जाता है। तो याद रखिएगा दोस्तों, कृषि आयातों के इंपोर्ट के लिए जो न्यूनतम मूल्य है उसको रेफरेंस प्राइस या संदर्भ मूल्य कहा जाता है। न्यूनतम समर्थन मूल्य कृषि उत्पादों के लिए सरकार द्वारा कृषकों को आश्वासन रूप में दी जाने वाली एक प्रकार की बीमा कीमत होती है। और वसूली कीमत क्या है दोस्तों? वसूली कीमत ये जो है वो कीमत है जिस पर सरकार मंडी में कृषकों या व्यापारियों से उनकी उपज क्रय करती है। और निगमन आवंटन मूल्य वह मूल्य है जिस कीमत पर सरकार खाद्यान्न आदि वस्तुओं को उपभोक्ताओं को उचित कीमत की दुकानों में उपलब्ध कराती है। तो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों वह न्यूनतम मूल्य जिस पर कृषि उत्पादों का आयात किया जाता है उसको संदर्भ मूल्य या रेफरेंस प्राइस कहते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए ये मध्यकालीन इतिहास से संबंधित है। महमूद गजनवी के समय समकालीन शासकों के बारे में सही कथन की पहचान कीजिए। तो देखिए यहाँ पर कश्मीर का शासक संग्राम राज, बंगाल में महीपाल, चोल शासक राजेंद्र प्रथम और परमार भोज। तो सही उत्तर क्या है दोस्तों? सही उत्तर एक दो तीन चार, ये सही सभी सही हैं। महमूद गजनवी के समय में जो समकालीन शासक हैं ये सभी सही हैं। कश्मीर में महमूद गजनवी का समकालीन शासक संग्राम राज था जिसने लोहार वंश की स्थापना की थी। और बंगाल में महिपाल, दक्षिण में चोल शासक राजेंद्र प्रथम और दोस्तों चोल शासक राजेंद्र प्रथम ने गंगई कोंड चोलपुरम की उपाधि धारण की थी और चोल गंगम नामक विशाल तालाब का निर्माण करवाया था। इसके अलावा भोज राज जो शासक था भोज, ये भी गजनवी का गजनवी का समकालीन था। तो याद रखिए दोस्तों, महमूद गजनवी के समकालीन शासकों में कश्मीर का संग्राम राज, बंगाल का महिपाल, चोल शासक राजेंद्र प्रथम और परमार भोज, ये सभी महमूद गजनवी के दोस्तों समकालीन शासक थे।
अगला प्रश्न है, महमूद गजनवी के दरबार में रहने वाले विद्वानों के बारे में सही कथन की पहचान कीजिए। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन हैं आपके ख्वाजा अहमद, सैयद सालार मसूद गाजी, फिरदौसी और अमीर हसन। तो महमूद गजनवी के दरबार में देखिए ख्वाजा अहमद, सैयद सालार मसूद गाजी और फिरदौसी जैसे विद्वान रहते थे, अमीर हसन इसमें शामिल नहीं थे। तो आप देख सकते हैं एक, दो और तीन, एक, दो और तीन, ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। आप देखिए दोस्तों, देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, महमूद गजनवी के समय काल में या उसके दरबार में ख्वाजा अहमद, सैयद सालार मसूद गाजी, फिरदौसी ये सभी उसके प्रमुख विद्वानों में थे, जबकि अमीर हसन बलबन के दरबार में था। अमीर हसन जो है ये बलबन के दरबार से संबंधित है और महमूद गजनवी के दरबार से नहीं। दोस्तों ख्वाजा अहमद महमूद गजनवी का वजीर था। फिरदौसी ने महमूद गजनवी के आदेश पर एक हज़ार छंदों वाली शाहनामा की रचना की। फिरदौसी को फारसी का होमर भी कहा जाता है और सैयद सालार मसूद गाजी मूलतः महमूद गजनवी का एक सैनिक था। और आप जानते हैं कि सैयद सालार मसूद गाजी का मकबरा उत्तर प्रदेश के बहराइच में है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, सही कथन की पहचान कीजिए। देखिए मिनहाज के तबकात नासरी में मोहम्मद गोरी की हिंदुस्तान विजय का प्रामाणिक विवरण मिलता है। तो ये आपका दोस्तों सही कथन है। और दोस्तों यहाँ पर देखिए दूसरा है कि वंश की दृष्टि से दिल्ली सल्तनत में सैयद वंश ने सबसे कम शासन किया है, तो ये आपका सही नहीं है। तीसरा है कि दिल्ली सल्तनत के शासकों में फिरोज तुगलक ने सर्वाधिक समय तक शासन किया, ये भी सही नहीं है। और सल्तनत काल में सबसे बड़ा साम्राज्य मोहम्मद बिन तुगलक का था, ये आपका सही है। तो एक और चार आपके सही है। और इसकी व्याख्या देखते हैं दोस्तों, मिनहाज ने अपनी रचना तबकात नासरी में मोहम्मद गोरी की हिंदुस्तान विजय का प्रामाणिक विवरण दिया है और सल्तनत काल में सर्वाधिक समय तक तुगलक वंश ने शासन किया था। यहाँ पर देखिए तुगलक वंश में ने सबसे अधिक और सबसे कम खिलजी वंश का शासन रहा था, सैयद वंश का नहीं। और देखिए दोस्तों, शासकों में बहलोल लोदी अड़तीस वर्ष तक सर्वाधिक समय तक शासन किया। तो फिरोज तुगलक ने नहीं बल्कि बहलोल लोदी ने सबसे समय तक, सबसे अधिक समय तक शासन किया था और उसके बाद फिरोज तुगलक ने सैंतीस वर्ष तक शासन किया था। दोस्तों सल्तनत काल में सबसे बड़ा साम्राज्य मोहम्मद बिन तुगलक का था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक और चार आपके सही हैं, ऑप्शन डी सही उत्तर है।
अगला प्रश्न है, किस शासक ने अपने सिक्कों पर सदा तुगलक शासकों के नामों को अंकित किया? ऑप्शन है खिज्र खां, मुबारक शाह, सिकंदर लोदी या फिर अलाउद्दीन आलम शाह। तो सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन ए खिज्र खां। दोस्तों सैयद वंश का संस्थापक खिज्र खां था। इसने सुल्तान की उपाधि धारण नहीं की थी और स्वयं को रैयत ए आला की उपाधि से खुश रखा। खिज्र खां ने अपने सिक्कों पर सदा तुगलक शासकों के नामों को अंकित किया, जबकि मुबारक शाह सैयद वंश का पहला सुल्तान था जिसने शाह की उपाधि धारण की थी। तो मुबारक शाह ने सबसे पहले शाह की उपाधि धारण की थी। अगला प्रश्न है, पील बख्श की उपाधि किस शासक ने धारण की थी? ऑप्शन हैं आपके, देखिए कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, रुकनुद्दीन फिरोज या बहराम शाह। तो सही उत्तर है कुतुबुद्दीन ऐबक। दोस्तों कुतुबुद्दीन ऐबक ने पील बख्श यानी हाथियों का दान देने वाला की उपाधि धारण की और इसको आप जानते हैं लाख बख्श और कुरान ख्वां की उपाधि भी प्राप्त है। कुतुबुद्दीन ऐबक को लाख बख्श और कुरान ख्वां की उपाधियों से भी जाना जाता है। मिन्हाज उस सिराज ने ऐबक को हातिम द्वितीय कहा है और इल्तुतमिश को गुलामों का गुलाम और मकबरों का पितामह के नाम से भी विभूषित किया जाता है। तो याद रखिएगा, पील बख्श कुतुबुद्दीन ऐबक को कहा जाता है या पील बख्श की उपाधि कुतुबुद्दीन ऐबक ने धारण की थी। अगला प्रश्न है, देखिए दो कथन हैं, इन कथनों पर विचार करना है और आपको बताना है कि कौन से कथन सही हैं। देखिए जस्टिस आंदोलन के प्रमुख नेताओं में लाला लाजपत राय, बीपी वाडिया और एन एम जोशी शामिल हैं। देखिए ये एक पहला कथन है और दूसरा कथन है कि ये आंदोलन ब्राह्मणों की सरकारी सेवा, शिक्षा और राजनीति में प्राप्त श्रेष्ठ स्थिति का विरोध करता था। तो सबसे पहले कथन पर विचार करते हैं दोस्तों, जस्टिस आंदोलन 1916-17 के प्रमुख नेताओं में N C N Mudaliar, T M Nair और पी त्यागराज शामिल हैं, न कि लाला लाजपत राय, वी पी वाडिया और एन एम जोशी। तो इसलिए कथन एक आपका गलत है, कथन एक आपका गलत हो जाएगा। दूसरा कथन है कि इस आंदोलन में बड़ी संख्या में धनवान जमींदार तथा व्यापारी वर्ग के शामिल होने के बावजूद इस आंदोलन ने ब्राह्मणों की सरकारी सेवा, शिक्षा और राजनीति में प्राप्त श्रेष्ठ स्थिति का विरोध किया था। तो इन कथनों में कौन सा सही कथन है? तो सही उत्तर है ऑप्शन दो, केवल बी आपका, केवल दो आपका सही कथन हो जाएगा। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, मानव के लिए एक धर्म, एक जाति और एक ईश्वर, ये कथन किसका है? तो सही उत्तर है दोस्तों, मानव के लिए एक धर्म, एक जाति और एक ईश्वर, ये कथन महान धार्मिक सुधारक नारायण गुरु का है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है।
दोस्तों, नारायण गुरु ने 1888 में अरब्बीपुरम आंदोलन का नेतृत्व किया और ये आंदोलन निम्न जाति में धार्मिक छूट को लेकर था। नारायण गुरु के शिष्य अयप्पन महाराज ने इनसे एक कदम आगे बढ़कर कहा कि मानव का न तो कोई धर्म है, न कोई जाति है और न ही कोई ईश्वर है। अगला प्रश्न है, All India Trade Union Congress से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए, इसकी स्थापना 1920 में कलकत्ता में की गई थी और इसकी स्थापना बीपी वाडिया द्वारा की गई। इसके अध्यक्ष लाला लाजपत राय और उपाध्यक्ष जोसेफ बैप्टिस्टा थे। तो देखते हैं दोस्तों, All India Trade Union Congress की स्थापना एन एम जोशी द्वारा 1920 में की गई थी। तो आप देख सकते हैं इसमें इसकी स्थापना, अ, 1920 में कोलकाता में की गई थी। तो All India Trade Union Congress की स्थापना दोस्तों एन एम जोशी द्वारा बम्बई में की गई थी, कलकत्ता में नहीं। तो बीपी वाडिया भी गलत हो गए और पहला कथन भी गलत हो गया। देखिए, All India Trade Union Congress की स्थापना बम्बई में एन एम जोशी द्वारा 1920 में की गई। इसके अध्यक्ष लाला लाजपत राय और उपाध्यक्ष जोसेफ बैप्टिस्टा थे और दोस्तों दीवान चमन लाल को इसका महामंत्री बनाया गया था। तो ये जो तीन कथन है आपका, ये केवल तीन आपका सही है। इसके बारे में आप जान लीजिए कि दोस्तों ये 1919 में अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की जब स्थापना हुई थी, उसी ने इस आंदोलन या All India Trade Union Congress की स्थापना को प्रेरित किया। और आप जानते हैं कि 1929 में नागपुर अधिवेशन में पहली बार इस संघ में विभाजन हुआ था। तो All India Trade Union Congress की स्थापना दोस्तों 1920 में बम्बई में की गई थी एन एम जोशी के द्वारा और बीपी वाडिया के द्वारा नहीं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि सम्मति आयु अधिनियम डॉक्टर हरविलास शारदा के प्रयत्नों से पारित हुआ था। दूसरा है कि गवर्नर जनरल एलनबरो ने अठारह में सातवें नियम द्वारा दास प्रथा को समाप्त किया। और तीसरा है कि नर बलि प्रथा के दमन के लिए हार्डिंग प्रथम ने कैंपबेल नामक अधिकारी की नियुक्ति की थी। तो इसमें कौन सा कथन आपका सही है? दोस्तों इसमें केवल सी आपका सही है। नर बल प्रथा के दमन के लिए हार्डिंग प्रथम ने कैंपबेल नामक अधिकारी की नियुक्ति की थी। और दो कथनों के बारे में देखते हैं दोस्तों। सम्मति आयु अधिनियम जो अठारह सौ बानवे का था, ये भारतीय समाज सुधारक और बम्बई के पारसी बहराम जी मालाबारी के प्रयत्नों से पारित हुआ। तो बहराम जी मालाबारी, बी मालाबारी के प्रयत्नों से सम्मत आयु अधिनियम पारित हुआ, डॉक्टर हरविलास शारदा के प्रयत्नों से नहीं, तो इसलिए पहला कथन आपका गलत हो जाएगा।
इस अधिनियम में दोस्तों लड़कियों के विवाह की न्यूनतम आयु बारह वर्ष की गई थी, जबकि हरविलास शारदा, जो कि शारदा एक्ट, शारदा अधिनियम को पारित करवाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, तो ये जो है सम्मति आयु अधिनियम से हरविलास शारदा नहीं बल्कि बहराम जी मालाबारी संबंधित हैं। और दूसरा कथन है कि दोस्तों गवर्नर जनरल एलनबरो ने अठारह के पांचवें नियम द्वारा दास प्रथा को समाप्त किया था, सातवें नियम द्वारा नहीं। तो दूसरा कथन भी सही गलत हो गया। और तीसरा, नर बलि प्रथा, भारतीय समाज से नर बलि प्रथा को समाप्त करने का श्रेय गवर्नर जनरल हार्डिंग प्रथम को जाता है, तो ये सही है। और इसके लिए उन्होंने कैंपबेल नामक अधिकारी की नियुक्ति की थी। तो केवल सी यानी केवल तीन, ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, ब्रिटिश राज की विदेश नीति से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है दोस्तों, आप देखिए कि 1816 में संगौली की संधि अंग्रेज और वर्मा के बीच हुई थी, तो ये आपका सही नहीं है। और दूसरा कथन है कि इस संधि के जरिए म्यांमार ने रंगून में एक अंग्रेजी रेजिडेंट रखना स्वीकार किया, ये भी सही नहीं है। तो दोस्तों दोनों ही कथन सही नहीं है। इसका कारण ये है कि जो तथ्य है कि नेपाल भारत का एक पड़ोसी देश था जिसका अंग्रेजों के साथ युद्ध हुआ और गवर्नर जनरल लॉर्ड हेस्टिंग्स के समय में 1814 से 1816 के मध्य आंग्ल नेपाल युद्ध हुआ और इसके, इस युद्ध का समापन 1816 की संगौली संधि के जरिए हुआ। तो याद रखिएगा, ये 1816 की संधि अंग्रेज और बर्मा के बीच नहीं बल्कि अंग्रेजों और नेपाल के बीच हुई थी। तो पहला कथन आपका गलत हो गया। दूसरा कथन है कि इस संधि के जरिए म्यांमार ने रंगून में एक अंग्रेजी रेजिडेंट रखना स्वीकार किया। तो दोस्तों इस संधि की शर्तों के अनुपालन में गोरखों ने काठमांडू में एक ब्रिटिश रेजिडेंट रखना स्वीकार किया, इसलिए कथन एक और दो दोनों ही गलत हैं। ऊपर देखिए, उपर्युक्त में से कोई नहीं, ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, ब्रिटिश राज की विदेश नीति से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध, देखिए दोस्तों प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध गवर्नर जनरल लॉर्ड हेस्टिंग्स के काल में हुआ था। दूसरा है कि द्वितीय आंग्ल बर्मा युद्ध गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में हुआ। और तीसरा है तृतीय आंग्ल बर्मा युद्ध गवर्नर जनरल लॉर्ड डफरिन के काल में हुआ था। इसमें से आपको सही कथन का चयन करना है। दोस्तों प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध 1824 से 26 में गवर्नर जनरल लॉर्ड एमहर्स्ट के शासनकाल में हुआ था, न कि लॉर्ड हेस्टिंग्स के। तो ये कथन आपका गलत हो जाएगा। द्वितीय आंग्ल बर्मा युद्ध, तो दोस्तों द्वितीय आंग्ल बर्मा युद्ध अठारह सौ बावन में गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में हुआ, ये आपका सही कथन है। और तृतीय आंग्ल बर्मा युद्ध ये अठारह सौ पचासी से अठारह सौ अट्ठासी में वायसराय लॉर्ड डफरिन के काल में हुआ था, तो ये आपका सही है। और इस युद्ध में दोस्तों वर्मा की पराजय हुई थी और बर्मा को ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया गया था। तो कथन दो और तीन आपके सही हैं। ऑप्शन देख लेते हैं, ऑप्शन बी दो और तीन सही हैं। अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित कथनों में कौन सही नहीं है आपको बताना है। देखिए, भारत के सिक्किम तथा गोवा राज्यों में क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक नहीं है और भारत की सर्वप्रथम भूमि विकास बैंक की स्थापना उन्नीस सौ उनतीस में मद्रास में की गई। एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी मैनेजमेंट एजेंसी यानी आत्मा का गठन करने का निर्णय 2005 में लिया गया और श्वेत क्रांति की भारत में शुरुआत उन्नीस सौ अड़सठ उनहत्तर में सघन पशु विकास कार्यक्रम के अंतर्गत शुरू की गई थी। तो आप देख सकते हैं इसमें से सही कथन कौन सा नहीं है, तो सही उत्तर है ऑप्शन डी आपका सही उत्तर नहीं है। दोस्तों, श्वेत क्रांति की शुरुआत भारत में उन्नीस सौ चौंसठ पैंसठ में, अड़सठ उनहत्तर में नहीं बल्कि उन्नीस सौ चौंसठ पैंसठ में सघन पशु विकास कार्यक्रम के अंतर्गत दुग्ध क्षेत्र की उत्पादकता में क्रांतिकारी परिवर्तन लाने के लिए किया गया था और इसके सूत्रधार डॉक्टर वर्गीज कुरियन थे। और ये जो ऊपर के तीनों कथन हैं ये आपके सही हैं, गलत कथन ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है आपको बताना है। नाफ्टा उन्नीस सौ बानवे सही सुमेलित है, जी पंद्रह उन्नीस सौ पचासी सही सुमेलित नहीं है, जी एट उन्नीस सौ पचहत्तर और इकोवास उन्नीस सौ पचहत्तर सही सुमेलित है। तो सही सुमेलित जो नहीं है वो है ऑप्शन बी जी पंद्रह। दोस्तों जी पंद्रह की स्थापना उन्नीस सौ पचासी में नहीं बल्कि याद रखिएगा उन्नीस सौ नवासी में हुई थी, वन नाइन एट नाइन में हुई थी और इसका मुख्यालय दोस्तों जी पंद्रह का सचिवालय जेनेवा में है और ये निर्गुट यानी गुटनिरपेक्ष देशों का संगठन है। भारत इसका संस्थापक सदस्य है। तो याद रखिएगा जी पंद्रह की स्थापना उन्नीस सौ नवासी में हुई थी। अन्य विकल्प आपके सही सुमेलित हैं। अगला प्रश्न है, विश्व बैंक ने राष्ट्रों के नागरिकों के निवेश संबंधी झगड़ों को सुलझाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय केंद्र की स्थापना कब की थी? ऑप्शन हैं दोस्तों, देखिए उन्नीस सौ छाछठ, उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ इकहत्तर या उन्नीस सौ उनहत्तर। तो सही उत्तर है ऑप्शन ए उन्नीस सौ छाछठ में। दोस्तों आई सी एस I D यानी international centre for settlement of investment dispute की स्थापना विश्व बैंक द्वारा उन्नीस सौ छाछठ में की गई थी और इसका उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर निवेश विवादों को सुलझाना है। अगले प्रश्न पर आते हैं, भारत में कोयला संचित भंडार की दृष्टि से राज्यों का सही अवरोही क्रम क्या है आपको बताना है। तो सही उत्तर है दोस्तों, कोयला के संचित भंडार की दृष्टि से झारखंड पहले स्थान पर, उड़ीसा दूसरे, छत्तीसगढ़ तीसरे और पश्चिम बंगाल चौथे स्थान पर है। तो दोस्तों कोयले के कुल संचित भंडार और प्रमाणित भंडार की दृष्टि से झारखंड पहले स्थान पर है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों, कोयले के संचित भंडार की दृष्टि से राज्यों का सही अवरोही क्रम झारखंड, ओडिशा, छत्तीसगढ़ और पश्चिम बंगाल हैं। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय जल प्रबंधन संस्थान का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ऑप्शंस हैं आपके कोलंबो, बान, ओटावा या फिर लंदन। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? अंतर्राष्ट्रीय जल प्रबंधन संस्थान जिसको I W M I कहा जाता है, यह एक गैर लाभकारी और गैर सरकारी वैज्ञानिक शोध संगठन है। इसकी स्थापना 1985 में कोलंबो में की गई थी। तो याद रखिएगा दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय जल प्रबंधन संस्थान का मुख्यालय कोलंबो में है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? सही सुमेलित है आपको बताना है, अन्य विकल्प आपके सही सुमेलित नहीं है। तो देखिए, सही सुमेलित जंगल बचाओ आंदोलन बिहार, तो उत्तर है दोस्तों ये आपका सही सुमेलित है, जंगल बचाओ आंदोलन बिहार। ये बिहार में दोस्तों 1980 में, 80 के दशक में बिहार में शुरू किया गया था और ये आंदोलन अविभाजित बिहार के सिंहभूम जिले जो कि झारखंड से प्रारंभ हुआ था। अप्पिको आंदोलन केरल में नहीं बल्कि कर्नाटक में है। देखिए, अप्पिको आंदोलन कर्नाटक में, शांत घाटी आंदोलन आप जानते हैं कि ये केरल में, शांत घाटी केरल में, और बाली पायाल आंदोलन कहाँ पर है? ये ओडिशा में चलाया गया था, राजस्थान में नहीं। तो दोस्तों केवल सही ए है, जंगल बचाओ आंदोलन बिहार में जो कि वर्तमान में झारखंड में है वहाँ पर चलाया गया था। अप्पिको आंदोलन कर्नाटक, शांत घाटी आंदोलन केरल और बालियापाल आंदोलन ओडिशा में संचालित किया गया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए, ऐसी वर्षा जिसका पीएच मान 5.6 से कम हो उसे अम्ल वर्षा कहते हैं, ये आपका सही है। जर्मनी तथा यूनाइटेड किंगडम में स्थित मिलों से उत्पादित सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन के ऑक्साइड के कारण नॉर्वे तथा स्वीडन में अम्ल वर्षा होती है, ये सही है। तो दोस्तों दोनों ही कथन सही हैं, ए और एक और दो दोनों ही सही हैं, तो सही उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगले प्रश्न पर आते हैं कि किगाली समझौता निम्नलिखित में किससे संबंधित है? ऑप्शंस हैं आपके हाइड्रोफ्लोरोकार्बन श्रेणी के ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को कम करने के लिए, अम्ल वर्षा में मानव निर्मित स्रोतों को कम करने के लिए, जैव ईंधन से ऊर्जा संकट के समाधान से और सौर ऊर्जा उत्पादन को बढ़ावा देने से। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? सही उत्तर है किगाली समझौता हाइड्रोकार्बन हाइड्रोफ्लोरोकार्बन श्रेणी के ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को कम करने से है। और आप देखिए 2016 में दोस्तों रवांडा के किगाली शहर में एक ऐतिहासिक समझौता हुआ और इस समझौते के द्वारा वर्ष 2100 तक यानी 2100 तक 2100 तक वैश्विक तापमान वृद्धि को 0.5 डिग्री सेल्सियस तक रोकने का लक्ष्य रखा गया है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत में निर्धनता आकलनों का आधार केवल आय का स्तर है, ये सही नहीं है क्योंकि भारत में जो निर्धनता आकलन का आधार है दांडेकर रथ समिति के अनुसार कैलोरी उपभोग को निर्धनता आकलन का आकलन माना गया था। दांडेकर रथ फार्मूले का प्रयोग निर्धनता आकलन के लिए 1971 से किया जा रहा है। दूसरा कथन कि रंगराजन समिति द्वारा सबसे पहले निर्धनता आकलन के आधार हेतु उपभोग व्यय को प्रस्तावित किया गया। तो दोस्तों ये रंगराजन समिति द्वारा नहीं बल्कि याद रखिएगा कि उपभोग व्यय को निर्धनता आकलन के आधार मानने का सुझाव पहली बार लकड़ावाला समिति ने दिया गया था। तो ये दोनों ही कथन आपके गलत हैं। तो सही कथन क्या है दोस्तों? सही उत्तर है न तो एक न तो दो, ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन के घटक हैं? तो यहाँ पर क्षमता निर्माण और प्रशिक्षण सही है, कौशल प्रशिक्षण और नियोजन द्वारा रोजगार ये भी सही है, और शहरी बे-, बेघर लोगों के लिए आश्रय गृह। तो ये तीनों ही दोस्तों दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन के घटक हैं। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। दीनदयाल अंत्योदय योजना शहरी आजीविका मिशन केंद्र प्रायोजित योजना है और इसका वित्तीयन केंद्र द्वारा 60% और राज्य द्वारा 40 के अनुपात में किया जाता है। इसमें सामाजिक गतिशीलता के लिए, संस्थागत विकास के लिए, क्षमता निर्माण प्रशिक्षण के लिए, कौशल प्रशिक्षण, स्व स्वरोजगार कार्यक्रम, शहरी फेर वालों की सहायता और शहरी बेघरों को आश्रय की योजना शामिल है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। रेपो रेट वह ब्याज दर है जिस पर वाणिज्यिक बैंक भारतीय भारतीय रिजर्व बैंक से उधार लेते हैं। तो ये है दोस्तों, ये आपका सही जो है कथन है। दूसरा है कि आरबीआई द्वारा रेपो रेट में वृद्धि से बाजार में तरलता में वृद्धि होती है, तो ये सही नहीं है। तो इसमें केवल एक जो है वो सही होगा। और आप जानते हैं रेपो रेट वह दर है जिस पर भारतीय रिजर्व बैंक वाणिज्यिक बैंकों को उधार देता है, और जब वाणिज्यिक बैंकों पास निधियों की कमी होती है तो वे आरबीआई से उधार लेते हैं। आरबीआई द्वारा रेपो रेट में वृद्धि करने पर बाजार में मुद्रा आपूर्ति की कमी होती है, जबकि रेपो रेट कम करने पर मुद्रा आपूर्ति बढ़ती है। तो यहाँ पर देखिए केवल एक कथन सही हो जाएगा कि रेपो रेट वह ब्याज दर है जिस पर वाणिज्यिक बैंक भारतीय रिजर्व बैंक से उधार लेते हैं।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और दिए गए कूट के आधार पर सही उत्तर का चयन करिए। कर व्यय का तात्पर्य उन व्ययों से है जो सरकार द्वारा कर संग्रह हेतु लिए जाते हैं, तो ये सही नहीं है। दोस्तों, कर व्यय से तात्पर्य सरकार द्वारा कर संग्रह हेतु किए जाने वाले व्यय से नहीं, बल्कि देश में करदाताओं को छूटों, रियायती दरों, कटौतियों आदि के रूप में मिलने वाले अप्रत्यक्ष सब्सिडी लाभ को व्यक्त करता है, तो ये गलत है। और दूसरा कथन है कि कर व्यय भारत में या देश में करदाताओं को प्राप्त अप्रत्यक्ष सब्सिडी लाभ को प्रदर्शित करता है, तो ये सही है। दोस्तों, इसमें ऑप्शन बी केवल दो वाला कथन, दूसरा कथन केवल सही है। अगला प्रश्न है, भारत की लवणीय मृदाओं के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, केशिकत्व क्रिया के कारण निर्मित होती हैं, ये जल प्लावित और दलदली क्षेत्रों में पाई जाती हैं, ये ऊसर मृदा के रूप में भी जानी जाती हैं। तो देखिए दोस्तों, इसमें क्या है, इसमें सभी कथन आपके सही हैं। भारत की जो लवणीय मृदा है उनमें केशिकत्व क्रिया के कारण निर्मित होती हैं, जो प्रायः जल प्लावित या जल जमाव वाले दलदली क्षेत्रों में पाई जाती है और इन्हें ऊसर मृदा भी कहा जाता है। तो दोस्तों, ये तीनों ही कथन आपके सही हैं, उपर्युक्त सभी ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों। देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और इसके आधार पर सही उत्तर का चयन आपको करना है। आप देख सकते हैं कि एल नीनो की उत्पत्ति पेरू तट के निकट गर्म जलधारा की उपस्थिति के कारण होती है और दूसरा कथन है कि ला नीना की उत्पत्ति ऑस्ट्रेलिया तट के निकट ठंडी जलधारा की उपस्थिति के कारण होती है। तो इसमें कौन सा कथन आपको बताना है सही है? तो सही उत्तर है केवल एक कथन आपका सही है। देखिए, केवल एक ऑप्शन ए सही हो जाएगा। एल नीनो और ला नीना एक दूसरे के विपरीत धाराएं हैं, जो कि एल नीनो दक्षिणी दोलन चक्र के चरण हैं और दोस्तों एल नीनो की उत्पत्ति जो है पेरू तट के निकट असामान्य गर्म जलधारा की उपस्थिति के कारण होती है। तो याद रखिएगा, अल नीनो पेरू तट के निकट असामान्य गर्म जलधारा से उत्पन्न होता है। दूसरी ओर ला नीना के नाम से जाने वाली मौसमी परिघटना में उत्तरी ऑस्ट्रेलिया, न्यू गिनी और इंडोनेशिया। तो देखिए, ये ला नीना उत्तरी ऑस्ट्रेलिया, न्यू गिनी और इंडोनेशिया द्वीपों के आसपास दक्षिणी प्रशांत महासागर में समुद्र सतह का तापमान सामान्य से अधिक हो जाता है, जबकि दक्षिण अमेरिकी तट के निकट दक्षिणी प्रशांत महासागर में समुद्र तक का तापमान सामान्य से कम रहता है। तो याद रखिएगा दोस्तों, ला नीना की उत्पत्ति ऑस्ट्रेलिया तट के निकट जो है दक्षिणी महासागर में समुद्र सतह का तापमान अधिक यानी गर्म होने के कारण होता है, न कि ठंडे होने के कारण। तो इसलिए ऑप्शन जो कथन दो है गलत हो जाएगा, केवल कथन एक सही है। अगला प्रश्न है, भारत में ज्वालामुखियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि बैरन द्वीप एक सक्रिय ज्वालामुखी है, सही है। नारकोंडम द्वीप लगभग मृत ज्वालामुखी है, ये भी सही है। तो दोस्तों सही उत्तर है एक और दो दोनों, ये ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों बैरन द्वीप अंडमान निकोबार द्वीप समूह की राजधानी पोर्ट ब्लेयर के उत्तर पूर्व में स्थित है और ये दक्षिण एशिया और भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है। भारतीय और बर्मा प्लेट के क्षेपण से यह सक्रिय ज्वालामुखी सुमात्रा से म्यांमार तक अंतःसागरीय स्थलीय जो है सतही ज्वालामुखी के रूप में जाना जाता है। और भारतीय क्षेत्र में दूसरा ज्वालामुखी द्वीप नारकोंडम है, जो कि बैरन द्वीप के उत्तर पूर्व में स्थित है और ये संभवतः मृत या शांत ज्वालामुखी है, जिसका क्रेटर पूरी तरह क्षतिग्रस्त हो चुका है। अगला प्रश्न है, पोषण अभियान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए दोस्तों, पोषण अभियान के संदर्भ में पोषण अभियान का लक्ष्य सिर्फ अल्पायु बच्चों में एनीमिया की समस्या में कमी लाना है, तो ये आपका सही नहीं है। और दूसरा है कि इस योजना का क्रियान्वयन स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा किया जा रहा है, तो सही उत्तर हो जाएगा। तो इसमें सही ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, केवल दो सही है। दोस्तों पोषण अभियान की स्थापना भारत सरकार द्वारा 18 दिसंबर उन्नीस दो हज़ार सत्रह को की गई थी और इसका उद्देश्य देश भर में बच्चे यानी जीरो से छः वर्ष के बच्चों में ठिगनेपन के स्तर, अल्प पोषण और जन्म के समय कम व-, कम वजन में कमी लाना और जो अल्पायु बच्चे हैं महिलाओं और किशोरियों में रक्ताल्पता यानी एनीमिया की समस्या के प्रति कमी लाना है। और इस अभियान को क्रियान्वित करने वाले विभिन्न मंत्रालयों में स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय एक है। तो याद रखिएगा दोस्तों, पोषण अभियान का लक्ष्य सिर्फ अल्पायु बच्चों को नहीं, बल्कि इसके अलावा इसमें अल्पायु बच्चों को, कम वजन के बच्चों को, एनीमिया की समस्या से ग्रस्त महिलाओं और किशोरियों आदि के लिए सभी के लिए है। और आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पोषण अभियान का प्रारंभ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा मार्च 2018 में झुंझुनू राजस्थान में किया गया था। अगले प्रश्न पर आते हैं, राकेट प्रणोदक ईंधन और वेल्डिंग में कौन सी गैस प्रयोग की जाती है? तो सही उत्तर है दोस्तों, राकेट प्रणोदक ईंधन और वेल्डिंग में जो है ये आपकी साइनोजेन गैस प्रयोग की जाती है। साइनोजेन क्या है? तो साइनोजेन का सामान्यतः प्रयोग धूमक के रूप में धातुओं की वेल्डिंग और कटाई के लिए गैस ईंधन के रूप में और राकेट प्रणोदक के रूप में किया जाता है।
आर्गन गैस का उपयोग आप जानते हैं राकेट प्रणोदक के रूप में वेरिएबल स्पेसिफिक इम्पल्स मैग्नोप्लाज्मा राकेट में किया जा सकता है, जो कि अंतरिक्ष यान प्रणोदन में संभावित प्रभेद हेतु विकसित किया जा रहा एक इलेक्ट्रोथर्मल थ्रस्टर है। तो याद रखिएगा दोस्तों, राकेट प्रणोदक और वेल्डिंग में साइनोजेन गैस प्रयोग की जाती है। ऑप्शन डी सही है। अगला प्रश्न है, एंजाइम नाम किसके द्वारा दिया गया था? तो याद रखिएगा, एंजाइम नाम जर्मनी के शरीर क्रिया विज्ञानी विलियम कुहने द्वारा अठारह अठारह सौ जो है अठहत्तर में दिया गया था, जबकि वे शर्करा से एल्कोहल के निर्माण की इष्ट की क्षमता वर्णित कर रहे थे। यह शब्द ग्रीक शब्द एन यानी के भीतर और ज्यूम यानी इष्ट से व्युत्पन्न है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, आपको बताना है। देखिए, अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों का प्रशासन और नियंत्रण, तो ये आपका सही सुमेलित नहीं है। इसका कारण क्या है दोस्तों? आप जानते हैं कि अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जातियों के प्रशासन और नियंत्रण के बारे में उपबंध छठी अनुसूची में नहीं बल्कि पांचवी अनुसूची में दिया गया है। दूसरा है राज्यसभा में स्थानों का आवंटन चौथी अनुसूची, तो राज्यसभा में स्थानों का आवंटन चौथी अनुसूची में किया गया है। ये आपका दोस्तों राज्यसभा में स्थानों का आवंटन चौथी अनुसूची में किया गया है, ये आपका सही है। भाषाओं का विवरण या भाषाओं का उल्लेख आठवीं अनुसूची में किया गया है और कुछ अधिनियमों और विनियमों का विधिमान्यकरण दूसरी अनुसूची में, तो ये भी गलत है। कुछ अधिनियमों और विनियमों का विधिमान्यकरण दूसरी अनुसूची में नहीं बल्कि ये नौवीं अनुसूची में किया गया है। तो इसमें प्रश्न पर ध्यान दीजिए, सही का चयन नहीं करना है। इसमें पूछा गया है कि कौन सही सुमेलित नहीं है, तो देखिए दोस्तों एक और चार आपके सही सुमेलित नहीं है, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न, सूची एक का सूची दो से मिलान करना है और दिए गए कूट के आधार पर सही उत्तर का चयन कीजिए। अनुच्छेद उनतालीस का दोस्तों समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता, और अनुच्छेद चालीस ग्राम पंचायतों का गठन, अनुच्छेद बयालीस प्रसूत, अनुच्छेद बयालीस दोस्तों ये प्रसूति सहायता का उपबंध इसमें किया गया है, और अनुच्छेद तिरालीस में कर्मकारों की मजदूरी के संबंध में प्रावधान है। तो सीधे सीधे सुमेलित हो गया है, एक दो तीन चार, ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न महत्वपूर्ण व्यक्तित्व के बारे में है। वाराणसी की दो कलाकार सितारा देवी और अलकनंदा देवी किस लिए विख्यात हैं? तो सही उत्तर है दोस्तों, वाराणसी की सितारा देवी और अलकनंदा देवी अपने कथक नृत्य के लिए विख्यात हैं। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। और इस प्रैक्टिस सेट का आखिरी प्रश्न देखते हैं दोस्तों। इस प्रश्न पर आते हैं कि सूर्यसेन के जीवन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए।
सूर्य सेन जिला कांग्रेस समिति के सचिव थे। दोस्तों तो ये सही है कि सूर्य सेन चटगांव जिला कांग्रेस समिति के सचिव थे। और दूसरा है कि सूर्य सेन ने असहयोग आंदोलन में भाग लिया था। दोस्तों ये भी सही कथन है, सूर्य सेन ने असहयोग आंदोलन में भाग लिया था। और तीसरा है कि वह कलकत्ता में राष्ट्रीय विद्यालय में शिक्षक थे। तो दोस्तों वे चटगांव के राष्ट्रीय स्कूल में शिक्षक थे, कलकत्ता में नहीं। तो ये तीसरा कथन आपका सही नहीं होगा। सूर्य सेन के जीवन के बारे में दोस्तों कथन एक और दो आपके सही हैं, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों सूर्य सेन चटगांव जिला कांग्रेस समिति के सचिव थे, उन्होंने असहयोग आंदोलन में भाग लिया था और वे चटगांव के राष्ट्रीय स्कूल में शिक्षक थे। क्रांतिकारी गतिविधियों के कारण 1926 से 1928 तक उन्हें जेल भेजा गया था। वे कविता प्रेमी थे और टैगोर और काजी नजरुल इस्लाम से प्रभावित थे। उन्होंने चटगांव शस्त्रागार पर क्रांतिकारियों के धावे के दौरान नेतृत्वकारी भूमिका निभाई थी। तो दोस्तों ये था आज का प्रैक्टिस सेट। यूपीपीसीएस परीक्षा, यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2022 के लिए परीक्षा पैटर्न और परीक्षा के स्तर के अनुरूप महत्वपूर्ण प्रश्नों का सेट। ये आपके आगामी अन्य परीक्षाओं जैसे Bihar PCS, MP, Rajasthan PCS आदि के लिए भी बहुत उपयोगी है। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।